दोस्तो Chroma Tune application Android का ऐसा application है जिससे आप 2D animation video अपने mobile से बहुत ही आसानी से professional तरीके से बना सकते हैं दोस्तो अगर आप Chroma Tune application को यूज करके mobile से cartoon video बनाते हैं तो दोस्तो आपने कहीं न कहीं कमेंटे में जरूर पढ़ा होगा कि Chroma Tune से जो वीडियो बनाया जाता है cartoon video बनाया जाता है वो channel monetize नहीं होते हैं तो आज की इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Chroma Tune application को यूज करके cartoon video बनाके channel को monetize के से कर सकते हैं जिस तरह से दोस्तो आप अपने Chroma Tune application को यूज करके वीडियो बनाते हैं जिससे आप Chroma Tune application से cartoon video बनाके अपने channel को monetize कर सकते हैं आपको 1000 subscriber करना होगा और आपको 4000 घंटा पूरा करना होगा ये criteria पूरा करने के बाद दोस्तो आप अपने channel को monetize कर सकते हैं पर दोस्तो आपको क्या करना है कि जो trick मैं आपको बताने वाला हूँ उस trick से आपको cartoon video बनाना है अपने Chroma Tune application से ठीक है तो आपको उसी trick से video बनाना है अन्य था आपका channel monetize नहीं होगा चाहे जितना video आप उस पे upload कर ले और चाहे जितना watch time उस पे लेके आ जाए या फिर चाहे जितना subscriber उस पे लेके आ जाए वो तरीका क्या है वो ट्रिक्स क्या है दोस्तों मैं आपको सब कुछ इस video में बताने वाला हूँ वीडियो को आप पूरा देखें वीडियो को कहीं skip नहीं करना तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहां से आपको क्लिक कर देना है ठीक है यहां पर मैंने क्लिक कर दिया क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर क्रोमा टून का लोगो दिखाई दे रहा होगा ठीक है तो यह लोगो अगर आपके वीड क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके समने ऐसा इंटरफेस आएगा ठीक है तो आपको क्या करना है यहां पर चैंज लोगों पे क्लिक करना है ठीक है तो यहां पर मैंने चैंज क्रोमा टून अप्लिकेशन की जगहां पर रिप्लेस करना है ठीक है तो पहले से आपको बना के रखना है तो मेरा एक चैनल है जिस पर मैं काटून वडियो बना के डालता रहता हूं ठीक है तो उसका मैंने लोगों यहां पर पहले से डाउनलूड करके रखा है यहां पर मैंन कर लिए किलिक और दिसें सब्सक्राहिज। क्लिक करणा किलिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते कि मेरा जो लोगो यहांपे इसेट हो चुका है जो पहले क्रोमा । का मेरा चैनल का लोगो स्थी gefश्क European तो आप जब कोई वीडियो बनाते हैं अपने चैनल परक्राटूण वीडियो जब भी आप करते होगे तो आपका जो है वीडियो लोगो दिखाई देता होगा ना आपके वीडियो अपर अगर आप आप वहां से ना लगाना चाहें यहीं से अगर आप SET कर दें तो ज्याधा बेश्ट रहेंगा क्योंकि यहां पर आपको लगाना पड़ेगा ठीड़ थ key तो आपको क्या करना है यहां पर आपको अपने लीगो को SET कर अगर आप वह तरीका ड़ता है तो दोस्तो चांस जाधा बढ़ जाता है आपके चैनल मॉनिटाइज होने का वह तरीका क्या है दोस्तो थो आपको इसी वेडियो को पूरा देखना है या फिर किसी के भी वीडियो से अगर थोड़ा सा भी इंफोर्मेशन मिलता है तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा क्योंकि लाइक करना दोस्तों आपको लाइक करने का कोई चार्ज नहीं देना पड़ता है और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता ह इसी सी related में वीडियो डालूंगे तो दोस्तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और दोस्तो आप उससे कुछ और भी सीख पाएंगे तो दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लिजेगा क्योंकि दोस्तो जब भी कोई नया वीडियो डालूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन बेल आइकन अगर आप प्रेस करे रहेंगे तभी आपको उसका नोटिफिकेशन आएगा तो ठीक है दोस्तो आप चलो आगे वीडियो को continue करते हैं और बताते हैं कि दूसरा तरीका क्या है तो सबसे पहले दोस्तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके यहाँ पे बहुत सारे option मिलते हैं ठीक है बैक्ग्राउंड को change करने के लिए आपको क्या करना रहता है आपको यहां पर करना रहता है क्लिक क्लिक करने के बाद यहां पर import बैक्ग्राउंड का option मिल जाता है और यहां पर दोस्तों आपको आपके गैल्डी से import करने लिए option मिल जाता है ठीक है तो आप इसταरह से background क uno import कर लेते हैं अब यहां से दोस्तों जब import करते हैं तो क्या होता है कि background सही से से नहीं होता है ठीक है आपने देखा होगा कि background यहां से ठीक से से भी नहीं होता है और आप जो भी animation कराना चाहते हैं वो भी सही प्रॉपर हो नहीं पाता है ठीक है तो अब यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको किस तरह से वुडियो बनाना है बैक्ग्राउंड आपको यहां से यह वाला रिमूप करना है आपको यहां पर लिखा है वहां पर क्लिक करना है वहां पर दोस्तों आपको ग्रीन ब लगा सकते हैं जब इस तरह से आप दोस्तों वीडियो बनाएंगे तो आपका जो है बिलकुर 100% को से सारे रिमूब कर दिये अगर आप और कोई भी गरेटर को माल लो इस वाले ले लेता हूं तो चलने के लिए क्या है यहाँ पर मैं ले लेता हूं क्लिक करने के यहाँ पर प्र यहाँ पर रन पर या फिर वोक करने का option मिल जाता है यहाँ पर वोक का option मिल गया है अब इसको हम कर लेते हैं record, रिकॉर्ड करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अपने mobile घ्री स्क्रीण रिकॉर्डिंग होता है उसका यूजकरना ठीक है आप चाहें तो दोस्तों यहां से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं आपको यहां से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं तो चलो मैं यहीं से रिकॉर्ड कर लेता हूं अब यहां पे दोस्तों मैंने इसका इसकी रिकॉर्ड कर लिया है अब इसका बैगराउंड मुझे जाके अपने ए animation करा लिया है यहां से काम इसका खतम हो चुका है तो में हिसको बै। करनेके बाद दोस्तों आपको कुया करना है कि आपको अपने editor को ओपन करना यह जो भी आप editor है यज़ करते हैं ऐपने वीडियो को edit करने लिए उसको ओपन माश्ठर करते हो या फिर लिए इंशोर्ड व facebook या फिर वीडियो विडियों को एडिट करने केने उसके इंशुड अप्लिकेशन आल sheriff चीजर ने तुझे विडियों को टॉपको अप्लिकर लिया ठीक है तो यहां 2007 को यूपन करके रखने होंगे ठीक है सब कुछ आपने डाउनलोड कर लिया है अब आपको क्या करना है कि आपको उस बैग्ग्राउंड को सेलेक्ट करना है ठीक है तो मैंने यहां पर पहले बैग्ग्राउंड को सेलेक्ट कर लिया है ठीक है सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहा हो गया 31 सेकंड का हो गया ठीक है तो आप यहां पर क्या करना है कि आपको उस कारेक्टर को यहां पी इंपोर्ड करना है और उसके बैगराउंड को रिमूब करना है तो यहां पर आपको पिक्चर पिक्चर का एक उपसन मिलेगा इस पर आपको करना है कि जैसे आप इस पर करत कर सकते हूं जैसे कि मैंने पर क्लिक किया है और इसके बाद यहां पर इस तरह से इसको अड़ेस्ट कर लेना है तो यहां पर मैंने इसको अड़ेस्ट कर लिया इस तरह से ठीक है तो यह क्रॉप हो चुका है इसके साइस को अगर आप बढ़ा करना चाहते हैं तो इस तरह से ब करने के बाद यह गोल्स sirkil जो है इसको आपको green screen प्ले के आना है अब यहां पर करके पहले देखते हैं यह देखो यह चल रहा है ठीक है पर यह आगे नहीं बढ़ रहा है और नहीं बढ़ तो इसको आगे कैसे बढ़ाना है सिंपल सा दरी का है दोस्तों आपको आप यहां पर क्लिक करना है जैसे आप यहां तक ले आकर सेट कर दूंगा अब उसके बाद इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लूँगा, ऐसे, ऐसे मैं इसको आगे बढ़ा लिता हूँ, यहां तक मैंने इसको आगे बढ़ा लिया, अब उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं, यह चलेगा कि नहीं, तो यहां पर मैंने क्लिक किया, अब दोस्तों आप पर देख सकते हैं कि आपको जो character है यहां से चलना start कर दिया ठीक है तो इस तरह से दोस्तों आपको animation कराना है आपको chroma tune application में जाकि यह सारी चीज़े नहीं करना है आपको खाली जो है animation वहां पर करा लेना है यह सारी चीज़े movement जो कराना है वो सारी चीज़े आके आपको editor में कराना है इस तरह से अगर आप वीडियो बनाएंगे वाला हूँ तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकम को प्रेस करके रखें ताकि मैं जब भी उस तरह वीडियो को अप्लोड करूँ तो आपको उसका notification मिल जाए और आप दोस्तों वह वीडियो देखके पूरी तरीके से chroma tune के master बन सकते हैं chroma tune application को यूज करके cartoon वीडियो बनाना सीख सकते हैं तो चलो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरू बताएं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों मिलते हैं किसी और informative वीडियो के साथ में तब तक लिए अपना ख्याल रखे जाएं